नमस्कार विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आपके अपने vedika classes के यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे Electrician और Wireman second year theory subject के मोस्ट क्वेश्चंस की, जो आपके ncvt exam और विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज का अपना पहला क्वेश्चन इस प्रकार से है कि ऐसी थ्री फेज वाइंडिंग की रिवाइंडिंग करने के लिए किस प्रकार के वायर का उपयोग किया जाएगा। यानी कोई ऐसी थ्री फेज मोटर है उसकी आप रिवाइंडिंग कर रहे हो तो आप कौन सी वायर का यूज़ करेंगे। A super element copper wire, B PVC copper wire, C single कपास वायर कॉपर वायर आपका, डी आपका है डबल कॉपर वायर। तो यहाँ पे अपना ए ऑप्शन राइट आंसर होगा super enamelled copper wire. Next question है, वाइंडिंग प्रक्रिया में वेजेज के रूप में किस सामग्री का प्रयोग किया जाएगा। यानी जब अपन वाइंडिंग करते हैं तो उसके अंदर एक वेजेज का यूज किया जाता है, तो उसके अंदर कौन सा मटेरियल अपना यूज किया जाता है। A empire, B compass, C बांस या टेरिलीन। तो अपन वेजेज के रूप में बांस की फट्टियों का यूज करते हैं, तो बी सी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, बांस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपूर्ति देने से पहले वाइंडिंग में कौन सा परीक्षण किया जाता है। यानी आपने कोई भी वाइंडिंग नई बनाई है, रिवाइंडिंग की है, तो उसमें सप्लाई देने से पहले आप उसका कौन सा टेस्ट करोगे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा कि पोलरिटी टेस्ट किया जाता है वाइंडिंग में सप्लाई देने से पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोटर चालकों को थ्री फेज मोटर में थोड़ा तिरछा स्थिति में क्यों रखा जाता है। ए अधिकतम फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए, बी स्ट्रे हानि को कम करने के लिए, सी रोटर गति को स्थिर बनाए रखने के लिए, डी अधिक समान रोटर क्षेत्र व बल आघूर्ण उत्पन्न करने के लिए। तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, अधिक समान रोटर क्षेत्र और बल आघूर्ण उत्पन्न करने के लिए रोटर चालकों को थ्री फेज मोटर की तुलना में थोड़ा तिरछा रखा जाता है। डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में नो लोड टेस्ट में कौन सी हानि निर्धारित होती है। तो यहाँ पे अपनी हानियों के प्रकार दे रखे हैं। तो जो अपन लोड नो लोड यानी अब उस अभी उस मोटर पर किसी प्रकार से कोई लोड नहीं दिया गया है, तो आप कौन सी हानि की गणना कर सकते हो। तो यहाँ पे ए ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, लोहा हानि की गणना करने के लिए नो लोड मोटर टेस्टिंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, थ्री फेज मोटर में गति को नियंत्रण करने के लिए कौन सी विधि केवल दो चर गति प्राप्त करेगी। ए रोटर ओस्टेड, बी आरोपित आवृत्ति बदलकर, सी आरोपित वोल्टेज बदलकर, डी स्टेटर ध्रुवों की संख्याओं को बदलकर। तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, थ्री फेज मोटर की गति नियंत्रण के लिए स्टेटर ध्रुवों की संख्याओं को बदलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर को वाउंड रोटर से क्यों फिट किया जाता है। ए स्लिप कम करने के लिए, बी गति को नियंत्रण करने के लिए, सी हानि को कम करने के लिए, डी उच्च स्टार्टिंग व रनिंग बलागुण प्राप्त करने के लिए। यानी स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर को वाउंड रोटर से क्यों फिट किया जाता है। तो डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, उच्च स्टार्टिंग व रनिंग बलागुण प्राप्त करने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर में टाइमर का क्या कार्य होगा? देखो जो ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर होता है उसके अंदर टाइमर लगा होगा, उसका क्या यूजेज होगा? तो ए होगा आपका ओवरलोड ट्रिप, बी है पूर्व निर्धारित समय, सी है स्टार से डेल्टा में बदलने के लिए, डी है आपका पूर्व निर्धारित समय में स्विच को ऑफ करने के लिए। तो टाइमर जो लगा होता है वो स्टार से डेल्टा में बदलने के लिए किया जाता है। आप सभी ने पढ़ा होगा भाई जो स्टार डेल्टा स्टार्ट होता है उसके अंदर जब थ्री फेज मोटर को स्टार्ट किया जाता है तो सबसे पहले मोटर अपनी स्टार्ट के अंदर ऑन होगी, फिर ऑटोमेटिक ही डेल्टा के अंदर ट्रिप कर दी जाती है। तो इसलिए स्विच वो आपके टाइमर का कार्य होता है कि निर्धारित समय के पश्चात उस मोटर के अंदर स्टार से डेल्टा में परिवर्तित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि थ्री फेज प्रेरण मोटर के इंसुलेशन प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाएगा? यानी आपको अगर थ्री फेज हो यानी किसी भी प्रकार की मोटर हो या किसी भी प्रकार का वायर हो, उसका अगर इंसुलेशन प्रतिरोध मापना है तो अपन मेगर का ही उपयोग करेंगे। तो यहाँ पे अपना ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, यानी किसी भी उपकरण का, किसी भी मटेरियल का अगर आपका इंसुलेशन प्रतिरोध मापना है तो आप मेगर का ही उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, मेगर का प्रयोग करके उसका प्रतिरोध मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वाइंडिंग में कौन सा परीक्षण सचित्र है? यानी एक वाइंडिंग का दे रखा है डायग्राम और उसमें पूछा है ये चित्र किसका है? ध्रुवता टेस्ट का है, बी ग्राउंड टेस्ट का है, सी निरंतरता टेस्ट का है, डी शॉर्ट सर्किट टेस्ट का है। यानी दिया गया टेस्टिंग किट अपना ध्रुवता टेस्ट से संबंधित है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एसी थ्री फेज के लिए फेज के लिए इंडक्शन मोटर का प्रारंभिक करंट क्या होगा? तो यहाँ पे जो एसी थ्री फेज मोटर होती है उसकी इंडक्शन मोटर का प्रारंभिक जो करंट होता है उसका मान पूछा गया है। ए पूर्ण भार धारा से एक से दो गुना, बी पूर्ण धारा से दो से तीन गुना, सी पूर्ण धारा से चार या पाँच गुना, डी पूर्ण धारा से पाँच व छः गुना। तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, पूर्ण धारा धार से पाँच से छः गुना तक उसका प्रारंभिक करंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि स्टेटर साइड में थ्री फेज इंडक्शन मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा कि आरोपित वोल्टेज को अपन आरोपित आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी को अपन बदल कर उसकी गति को नियंत्रित कर सकते हैं। तो डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा कि by changing the applied frequency. Next question देखेंगे, थ्री फेज प्रेरण मोटर की गति के नियंत्रण विधि का क्या नाम है? यानी आपको एक मेथड दे रखा है और पूछा है ये कौन सा मेथड है, डायग्राम के अनुसार आपको बताना है। तो आपको दिया गया मेथड होगा जो कैस्केड संचालन विधि से संबंधित है, जो आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा दिए गए चार ऑप्शनों में से कैस्केड से संबंधित ये आपका क्वेश्चन है, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि थ्री फेज मोटर स्टार्टर के साथ सम्मिलित दो क्रियात्मक सर्किट क्या होंगे? यानी थ्री फ़ेज़ जो मोटर होता है उसके स्टार्टर के साथ साथ में दो कौन से कार्यात्मक सर्किट जो ओपन होते हैं या कार्य करते हैं। तो यहाँ पे अपना A option open circuit short circuit, B close circuit open circuit, C short circuit close circuit, D आपका नियंत्रण सर्किट व पावर सर्किट। तो यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, नियंत्रण सर्किट व पावर सर्किट स्टार्टर में अंदर साथ साथ में क्रिया करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लेदराइड पेपर इंसुलेशन का मुख्य गुणा कौन सा होता है? तो यहाँ पे अपना दिए गए चार ऑप्शनों में से डी ऑप्शन राइट आंसर होगा कि बेहतर एजिंग व पराविद्युत शक्ति के लिए पेपर लेदर पेपर इंसुलेशन का मुख्य गुण होता है। यानी जो लेदर का पेपर इंसुलेशन, अपन पेपर इंसुलेशन इंसुलेशन के लिए एक, एक पेपर का भी यूज़ करते हैं, एक लेदर पेपर का यूज़ करते हैं। तो लेदर पेपर का क्या मुख्य गुण होगा? तो यहाँ पे वो होता है बेहतर एजिंग व परावैद्युतिक शक्ति उसकी अच्छी होगी। तो डी ऑप्शन यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुंडली और अवर हैग बांधने के लिए किस प्रकार की इंसुलेटिंग सामग्री का प्रयोग किया जाता है? तो कुंडली को बांधने के लिए अपन को सब पता है कि टेरिलीन धागे का प्रयोग करते हैं। तो सी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा कि टेरिलीन धागे का प्रयोग करके कुंडली व अवर हैग बांधने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एसी वाइंडिंग में कफिंग के लिए किस इंसुलेशन का प्रयोग किया जाता है? तो दिए गए चार ऑप्शनों में से अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कपड़े पर आधारित चिपकने वाली टेप का प्रयोग कफिंग के लिए किया जाता है। यानी रिवाइंडिंग या वाइंडिंग करते समय जो कफिंग की प्रक्रिया होती है उसके अंदर अपन कौन सा इंसुलेशन यूज करेंगे? तो यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कपड़े पर आधारित चिपकने वाली टेप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एसी वाइंडिंग में कॉइल्स को क्या कहते हैं? तो दिए गए चार ऑप्शनों से अपना ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, श्रेणी में जुड़े घुमाव की संख्या ही एसी वाइंडिंग में उसकी कॉइल कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस प्रकार की एसी वाइंडिंग में विभिन्न पिचों पर कुंडली, पोल व कला की संख्याएँ एक से अधिक होगी? तो दिए गए अपने चार ऑप्शनों में से डी ऑप्शन इसमें राइट आंसर होगा कि flat loop non overlap winding. Next question देखेंगे कि 36 स्लॉट, 36 कॉइल्स व 4 पोल वाले मोटर के लिए थ्री फेज को डबल वाइंडिंग के लिए कॉइल्स की संख्या क्या होगी? तो आपको कॉइल का ज्ञात करना है, तो अपन को पता है कि थ्री फेज के लिए अपन तैयार कर रहे हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा थ्री कॉइल थ्री फेज व थ्री पोल, यानी तीन ही कॉइल का प्रयोग करेंगे और उसे थ्री फेज बनाएंगे और तीन ही पोल का निर्माण अपन करेंगे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। ये थे आज के अपने कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आईटीआई की जो NCVT exam होता है और आईटीआई बेस की जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे उनकी दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है।